Hello friend, welcome to Needed Education. आज मैं फिर से साइंस की टॉपिक पर डिस्कस करने जा रहा हूँ। आज हम लोग पढ़ेंगे class 6 science chapter 16, जिसका नाम है garbage in garbage out. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेसन। चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले हम लोग इसका इंट्रोडक्शन को समझ लेते हैं कि इस लेसन से हमें क्या-क्या चीज़ की जानकारी मिलेगी। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट टॉपिक हमारा रहेगा Garbage. Garbage का हम लोग डेफिनेशन समझेंगे कि Garbage क्या होता है। अनवांटेड चीज़ जो जैसे कि आपका किचन वेस्ट हुआ, वो क्या हो गया, वो आपका Garbage है क्योंकि उसको हम लोग यूज नहीं करते हैं दोबारा। अब उस Garbage को हम लोग Dustbin में डालते हैं। अब Dustbin में भी अलग-अलग प्रकार का है, ग्रीन Dustbin, Blue Dustbin. मतलब क्या है कि हम लोग जो लिक्विड फॉर्म में Dustbin होता है, जैसे कि लिक्विड फॉर्म में जो भी चीज़ आपका होता है वेस्ट मटेरियल, उसे हम लोग अलग रखते हैं। जो सूखा होता है उसे हम लोग अलग रखते हैं। तो इसको हम लोग डिस्ट्रीब्यूट कर दिए हैं कि हम लोग अलग-अलग Dustbin में रखेंगे, जैसे ग्रीन Dustbin, Blue Dustbin, इस तरीक़ा से हम लोग रखेंगे। फिर सेकंड टॉपिक हम लोग समझेंगे सोर्स ऑफ Garbage. Garbage का सोर्स क्या है, कहाँ कहाँ से हमें वेस्ट मटेरियल मिल सकता है। जैसे कि डोमेस्टिक में क्या है वेस्ट मटेरियल, उसको समझेंगे। agriculture waste क्या है उसको समझेंगे। इंडस्ट्री वेस्ट क्या है उसको समझेंगे, ईटीसी। इस तरीके का कितना वेस्ट है उसको हम लोग समझेंगे। फिर Classification of Garbage को देखेंगे। Classification of Garbage का मतलब क्या है कि कुछ चीज़ आपका बायोडिग्रेडेबल है, कुछ चीज़ नॉन बायोडिग्रेडेबल है। बायोडिग्रेडेबल का मतलब क्या है कि उसको हम लोग दोबारा, उसको हम लोग क्या करेंगे कि जो बायोडिग्रेडेबल होगा उसको हम लोग कंपोस्ट कर देंगे और नॉन बायोडिग्रेडेबल को हम लोग यूज कर लेंगे, तो उसको हम लोग समझेंगे। फिर रिड्यूस क्या होता है, Reuse क्या होता है, Recycle क्या होता है, उसको हम लोग समझेंगे। रिड्यूस का मतलब क्या हुआ कि किसी चीज़ को हम लोग, जैसे कि आपका पत्ता है तो उसको हम लोग क्या करते हैं कि उसको हम लोग रिड्यूस कर सकते हैं, अगर उसको सॉइल में डाल दें तो वो कुछ दिन के बाद उसमें मिल जाएगा। फिर Reuse का मतलब क्या होता है कि किसी चीज़ जैसे कि बोतल है, आप वेस्ट करके पानी पी के हम लोग बोतल को फेंक देते हैं, तो उसको हम लोग फिर से Reuse में ला सकते हैं। उस तरीका का Recycle मतलब, Recycle मतलब उस बोतल को हम लोग Recycle करके फिर से उस, उसको बोतल के फॉर्म में ला सकते हैं। फिर देखेंगे composting क्या होता है, वर्मी कंपोस्ट क्या होता है, landfills क्या होता है, हेल्प टू रिड्यूसिंग वेस्ट। ये क्या है मतलब कि आप composting मतलब क्या हो गया कि जितना भी आपका बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंसेस होगा वो हम लोग क्या करते हैं, सॉइल के साथ उसको कंपोस्ट कर देते हैं। भर-, उसी तरीके से vermicomposting देखेंगे, लैंड फिलअप देखेंगे, जो वेस्ट मटेरियल को हम लोग यूज कर ले। लैंड फिलअप का मतलब क्या हो गया, जहाँ आपका ज़्यादा गड्ढा है तो वहाँ हम लोग क्या करते हैं, वेस्ट मटेरियल को डालते हैं और उसको बराबर कर देते हैं, तो वो हो गया हम लोग का लैंडफिल। इसी तरीक़े से अब चलिए हम लोग लेसन को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं।
अब हम लोग इस लेसन का सबसे फर्स्ट टॉपिक को समझेंगे, GARBAGE. GARBAGE क्या है? तो GARBAGE का पहले हम लोग डेफिनेशन समझ लेते हैं। All they are use and unusable substances which can not be reduce in the same form is called GARBAGE. GARBAGE का मतलब ओरिजिनल क्या हुआ कि जैसे कि आप मार्केट से जो वेजिटेबल लाते हैं और उसको जब अपने किचन में उसका वेस्ट पार्ट को निकालते हैं तो वो क्या उसको हम लोग फिर से दोबारा उस फॉर्म में ला सकते हैं जो मार्केट से हम लोग ख़रीद के लाए थे? तो नहीं ला सकते हैं। तो वही जो आपका वेस्ट मटेरियल निकला तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, GARBAGE. अब this is mainly including for the kitchen waste form. अब किचन वेस्ट फॉर्म में हम लोग को बहुत सारा GARBAGE मिल जाता है। जैसे कि हम लोग समझते हैं, जैसे देखिए वेजिटेबल, फ्रूट, ये क्या है आपका किचन वेस्ट में ज़्यादा मात्रा में निकलता है। स्पॉइलिंग फूड प्रोडक्ट मतलब क्या होता है, सड़ा सड़ा गला जितना भी प्रोडक्ट है फूड का वो आपका किचन वेस्ट में निकलता है। फिर जैसे कि एनिमल वेस्ट हुआ वो भी एक तरह का वेस्ट है। वेस्ट पेपर, जैसे कि आप लोग क्या करते हैं कि नोटबुक का पेज फाड़े तो वो क्या हो गया आपका वेस्ट पेपर हो गया। फिर ड्राई लीव्स मतलब क्या हो गया कि पेड़ का जो सूखा हुआ पत्ता है वो भी आपका वेस्ट मटेरियल में ही आता है। एंड प्लास्टिक मटेरियल मतलब प्लास्टिक का जो भी आपका बैग वगैरह है वो भी अगर हम लोग क्या करते हैं इधर उधर फेंक देते हैं तो वो भी एक वेस्ट मटेरियल है। वीड्स हो गया, कैटल वेस्ट हो गया and other waste product that are the produce on the daily basis. हम लोग देखते हैं कि डेली बेसिस पे हम लोग बहुत तरह का वेस्ट प्रोडक्ट को हम लोग निकालते हैं। किचन का भी निकालते हैं, पेड़ का भी हुआ, फिर एनिमल का वेस्ट हो गया, पेपर हो गया, इस तरीका का बहुत सारा हम लोग डेली बेसिस पे वेस्ट निकालते हैं। This waste is collecting in the bin. अब इस सब वेस्ट को हम लोग क्या करते हैं, एक जगह इकट्ठा करते हैं। जैसे कि हर एरिया में आप देखे होंगे कि Dustbin लगा हुआ रहता है, तो उस उस जगह पे हम लोग क्या करते हैं, वो जो वेस्ट मटेरियल हम लोग का निकला घर से उसको हम लोग क्या करते हैं, वहाँ से हम लोग उसको उस जगह में फेंक देते हैं। तो इस तरीक़ा से आप देख सकते हैं इस फिगर में कि हम लोग वेस्ट को कहाँ फेंकते हैं। अब आगे देखते हैं फिर।
अब हम लोग समझते हैं GARBAGE को। जैसे कि GARBAGE क्या हुआ कि आपका जितना भी वेस्ट मटेरियल है वो सब GARBAGE है। अब उस GARBAGE को हम लोग क्या करते हैं कि Dustbin में, अलग-अलग Dustbin में रखते हैं। Dustbin क्या है उसको हम लोग समझेंगे। Green Dustbin क्यों यूज करते हैं, Blue Dustbin क्यों यूज करते हैं, उसको हम लोग समझेंगे। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि Dustbin, the utensil और space where the waste material is collected is called Dustbin. Dustbin का मतलब क्या हो गया कि जहाँ पे आप अपना वेस्ट मटेरियल जितना घर का था वो सबको एक जगह इकट्ठा कर दिए, उसको हम लोग क्या कहेंगे? Dustbin. अब हम लोग उसको जब अलग करते हैं, जैसे कि Green Dustbin में कुछ अलग रखेंगे, Blue Dustbin में कुछ अलग रखेंगे, इसका क्या मतलब है, इसको समझते हैं। Green Dustbin, Green Dustbin हम लोग जनरली किस लिए यूज करते हैं? Generally we use green dustbin for collecting biodegradable waste. मतलब क्या है कि जो भी आप Green Dustbin में हम लोग रखते हैं आपका Biodegradable Waste को, जितना भी सूखा टाइप का है तो उसको हम लोग क्या करते हैं, एक अलग Dustbin में रखते हैं, उसी को हम लोग Biodegradable Waste कहते हैं। उसको क्यों रखा जाता है? क्योंकि उसको डिकम्पोज किया जाता है सॉइल में। अब Blue Dustbin को समझते हैं। Non biodegradable waste which do not decompose naturally are kept in blue dustbin. अब Blue Dustbin में हम लोग क्या करते हैं, जैसे कि आपका प्लास्टिक का बोतल हो गया या जो डिकम्पोज ना हो उसको हम लोग क्या करते हैं, उसको अलग करते हैं, तो उसको हम लोग Blue Dustbin में रखते हैं, तो क्योंकि वो नेचुरली आपका डिकम्पोज नहीं होगा, इस वजह से हम लोग अलग-अलग Dustbin का यूज करते हैं, जिसमें एक तरफ हम लोग रखते हैं बायोडिग्रेडेबल का Dustbin और एक तरफ रखते हैं Non Biodegradable का। बायोडिग्रेडेबल का क्या मतलब हो गया कि जो भी आपका वेस्ट है वो सॉइल के, सॉइल में अगर सॉइल में डाल दे तो वो डिकम्पोज्ड हो जाएगा कुछ समय के बाद, लेकिन जो डिकम्पोज नहीं होगा जैसे कि बोतल, पेन वगैरह, ये सब क्या होता है कि डिकम्पोज नहीं होता है, तो उसको हम लोग नेचुरली वो डिकम्पोज नहीं होगा तो उसको अलग Dustbin में रखते हैं रीयूज करने के लिए, Recycle करने के लिए। तो यही इस फिगर से समझ सकते हैं कि हम लोग अलग-अलग Dustbin को रखते हैं। अब आगे देखते हैं, अब हम लोग देखते हैं सोर्स ऑफ Garbage. Garbage का क्या-क्या सोर्स है, तो the different source of garbage including, अब जितना भी Garbage है सबको हम लोग देखते हैं, समझते हैं। जैसे कि फर्स्ट है हमारा domestic waste such as sewage and kitchen waste. मतलब क्या हो गया कि जैसे कि आपका नाली का, नाली में जो गंदगी रहता है या किचन से जो निकला गंदगी, वो सब क्या है हम लोग का एक तरह से वेस्ट है, तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, domestic waste. अब सेकेंड पॉइंट क्या है कि agriculture waste. Agriculture waste में क्या हो गया, हॉक्स, फाइबर, स्ट्रो। हॉक्स मतलब क्या हो गया कि जो भी आपका देखते होंगे कि एग्रीकल्चर मतलब क्या कि जो भी धान वगैरह उगता है तो उसका जो भूसा आप तो उसमें से क्या करते हैं कि गेहूँ ले लेते हैं और उसका जो पार्ट बचा वो वहीं छोड़ देते हैं, तो हक्स उसी को बोलते हैं। फाइबर हो गया, स्ट्रो हो गया, तो ये सब क्या है एक तरह से वेस्ट है, तो इसको हम लोग किस में ऐड करते हैं, agriculture waste में। उसी तरीके से फिर इंडस्ट्री वेस्ट देखते हैं। इंडस्ट्री वेस्ट में क्या हो गया, जैसे कोल है, पेपर है, ऐश है, ये सब क्या हो गया industrial waste में आ गया। उसी तरीक़ा से फिर फोर्थ पॉइंट में हम देखते हैं इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट। अब इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट कहने का क्या मतलब है कि जैसे कि कोई वायर वो ख़राब हो गया तो वो तो वेस्ट हो गया ना, या ब्रोकन स्विच वगैरह, ये सब जितना हुआ वो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट है। कंप्यूटर, बैटरी, ये सब क्या है कि आपका इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट में आएगा। फिर community Waste क्या हो गया, such as shop, office, hospital, ये सब क्या है कि आपका हॉस्पिटल हो गया, ऑफिस हो गया, शॉप हो गया, ये सब क्या है, अगर टूटा फूटा है तो क्या हो गया, वो community Waste हो गया। तो ये पांच आपका वेस्ट था, domestic waste, agriculture waste, industrial waste, electronic waste and community waste. और भी जो भी वेस्ट है सब सोर्स ऑफ Garbage है। अब आगे देखते हैं। अब हम लोग देखते हैं Classification of Garbage. Garbage का क्लासिफिकेशन को समझते हैं। The Garbage is classify into two types. Garbage को जितना भी वेस्ट मटेरियल है उसको हम लोग दो टाइप में बांटते हैं। फर्स्ट हमारा क्या है, Biodegradable Waste, और सेकंड क्या है, Non Biodegradable Waste. अब Biodegradable Waste का मतलब क्या हुआ कि जो आपका नेचुरली माइक्रो ऑर्गेनिज्म की हेल्प से डिकम्पोज्ड हो जाए, वो आता है सब बायोडिग्रेडेबल में। और Non Biodegradable Waste में क्या आता है कि जो आपका माइक्रो ऑर्गेनिज्म के हेल्प से डिकम्पोज ना हो, तो वो आपका Non Biodegradable Waste हो गया। तो अभी Biodegradable Waste का हम लोग पहले डेफिनेशन समझ लेते हैं। The waste material which is decomposed by the micro organism naturally is called biodegradable waste. अब इस फिगर में देख रहे होंगे कि आपका जितना भी ये वेस्ट है, अगर इसको हम लोग सॉइल में फेंक दें तो वो क्या होगा, इसको माइक्रो ऑर्गेनिज्म डिकम्पोज कर देगा और फिर से यह सॉइल में मिल जाएगा, और वो सॉइल जो है हमारा ज़्यादा उसमें मिनरल्स मिलेगा। तो ये जितना भी Biodegradable Waste है हम लोग इसी तरीक़ा से हम लोग डिकम्पोज करते हैं। और Non Biodegradable Waste को समझते हैं। The, the waste material which is not decompose by the micro organism is called non biodegradable waste. अब जो Non Biodegradable Waste है, जैसे कि इस फिगर से आप लोग देख रहे होंगे, प्लास्टिक का बोतल जितना भी चीज़ है वो सब क्या होता है कि डिकम्पोज नहीं होता है, तो उसको हम लोग क्या करते हैं, रीयूज में हम लोग लाते हैं। The waste material which is not decompose by the micro organism is called non biodegradable waste. अब इसका एग्जाम्पल क्या हो गया, जैसे कि ओल्ड न्यूज़पेपर हो गया, या गिलास टूटा हुआ ब्रोकन गिलास पीस, या प्लास्टिक, ये सब क्या हो गया, Non Biodegradable Waste में आता है। तो इस फिगर और इस फिगर से आप लोग समझ सकते हैं कि Biodegradable Waste क्या है और Non Biodegradable Waste क्या है। अब आगे बढ़ते हैं।
अब हम लोग समझते हैं कि रिड्यूस क्या होता है, रीयूज क्या होता है, रिसाइकिल क्या होता है। The three R we can save energy, tree and other natural resource. अब थ्री आर का मतलब क्या हो गया कि इससे आप tree को भी सेव कर सकते हैं, आप अपने इन्वायरमेंट का वातावरण को भी सेव कर सकते हैं, अच्छा बना सकते हैं। तो थ्री आर का मतलब आप समझते हैं, जैसे कि रिड्यूस हो गया, a product should be use only when it is extremely important. अगर कुछ प्रोडक्ट ऐसा है जिसको हम लोग एक्सट्रीमली जब ज़रूरत पड़े तभी इस्तेमाल करें तो हम लोग रिड्यूस कर सकते हैं उस चीज़ का। जैसे कि ball pen, plastic bag, disposal napkin, ये सब क्या है कि हम लोग एक्सट्रीमली जब ज़रूरत है तभी यूज करें तो बढ़िया है। उसी तरीके से रीयूज का मतलब क्या है कि the item such as old newspaper envelope can be used for the different purpose. अब हम लोग क्या करते हैं, न्यूज़पेपर को हम लोग पढ़ने के लिए इस्तेमाल करते हैं, इन्वेलप को हम लोग इस्तेमाल करते हैं, उसको इस्तेमाल करने के बाद हम लोग क्या करते हैं कि फेंक देते हैं, थ्रोइंग देम अवे। तो इसको हम लोग क्या करते हैं, फेंक देते हैं। अगर उस आइटम को अगर रिड्यूस करें, अगर उसका हम लोग कम इस्तेमाल करें तो Reuse कर सकते हैं उसको दोबारा। अब Recycle का मतलब क्या है कि कुछ आइटम ऐसा है जो हम लोग उसको हम लोग Recycle भी कर सकते हैं, जैसे such as glass, paper, aluminium, plastic can be recycle. मतलब क्या है कि इस सब चीज़ को हम लोग पेपर को हम लोग Recycle करके फिर से यूज कर सकते हैं। तो use again glass, metal, plastic, paper, ये सबको हम लोग Recycle करके फिर से यूज कर सकते हैं। तो रिड्यूस, रीयूज और Recycle ये हमारे लाइफ के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। अब आगे देखते हैं। अब हम लोग समझते हैं प्रोसेस ऑफ रिड्यूसिंग वेस्ट। अब क्या प्रोसेस है जो कि हम लोग वेस्ट को रिड्यूस कर सकें, जैसे कि आपका composting हो गया, वर्मी कंपोस्ट हो गया, landfills हो गया, ये सब क्या है कि आपका जितना भी वेस्ट मटेरियल है उसको रिड्यूस करता है। एक प्रोसेस है जो कि आपका वेस्ट मटेरियल को पूरी तरीक़े से रिड्यूस करता है। जैसे कि composting का मतलब क्या हो गया, recycling of organic waste like vegetable peels, waste food, leaves E T C, buying them it compost is called composting. मतलब क्या हो गया कि जितना भी आपका वेजिटेबल पील्स था या वेस्ट फूड था या लीव्स था, ये सब क्या हुआ कि सॉइल के साथ जाके डिकम्पोज हो गया, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के हेल्प से ये लोग डिकम्पोज हो गया, वो हो गया आपका composting. अब वर्मी कंपोस्ट क्या हो गया, composting with the help of the type earthworm. अब वर्मी कंपोस्ट में कौन हेल्प करता है, अर्थवर्म, जैसे कि आपका रेड वर्म हो गया, ये हेल्प करता है जितना भी मटेरियल है आपका वेस्ट उसको डिकम्पोज करने में, उसी को हम लोग कहते हैं vermicomposting. अब landfills, large area use for waste disposal is called landfills. अब जैसे कि आप देखते होंगे कि सिटी वगैरह में बहुत ज़्यादा वेस्ट है तो वो, वो सब वेस्ट को एक जगह
फिलअप किया जाता है और उस जहाँ भी लो लेवल एरिया होता है वहाँ पे उस वेस्ट को डाला जाता है। उसी को हम लोग क्या कहते हैं, जब उस वेस्ट को उस जगह पे डाले तो उसी को हम लोग landfills कहते हैं। जैसे कि आप एक एग्जांपल से समझ सकते हैं, इंद्रप्रस्थ पार्क जो है दिल्ली में, New Delhi, build to the landfill site, उस पर एक साइट बन गया, लैंडफिल साइट बन गया, वहाँ एक अच्छा साइट बन गया। तो मतलब क्या है कि composting, वर्मी कंपोस्ट और लैंडफिल, इससे हम लोग रिड्यूस करते हैं वेस्ट मटेरियल को। तो यही हमारा लेसन था। अगर यह वीडियो आपको यूजफुल लगता है तो please like, share and subscribe ज़रूर करें। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।